आठ सुत्री मांगों को लेकर आंदोलित उत्तर प्रदेश लेकपास संग जिला एकाई के सदस्यों का धर्णा प्रदेशन गुरुबार को तीसरे दिन भी जारी रहा जबकि प्रदेश सरकार ने लेकपालों के हर्ताल को असनवेधानिंगोसित करते वे 6 मां का प्रतिबंद लगा दिया है और इसका पालन नहीं करने वाले कर्मियों पर एसमा लगाने के निर्देश जारी किये हैं बुद्वार को मुखे सचील से बाचीत बेफिल होने के बाद लेकपालों का धर्ना जारी है आपको बता दे कि प्रदर्शन कर रहे हैं लेकपाल वेतन उच्चिकरन वेतन बिसंगती, पैंशन बिसंगती, भत्तों में ब्रिधी, राजसर परीसर द्वारा प्रस्ताविद राजसर उपनिरक्षन सेवा निवामली को कैमिनेट में पारित कराने, लेकपाल स्मार्टफोन का बितरन, राजसर निरक्षन पदोनती में संगर अमीन तथा भूमी अमीन का कोटा समाप्त किये जाने तथा आधार, भूत, सुविधा एवं संसादन उपलव्द कराने की मांग कर रहे थे गोरको न्यूस से बात करते हुए लेकपास संके जिला मंतरी जगदिर्श परसाथ ने कहा कि जब तक हम लोगों की मांगे पूरी नहीं होती हर्ताल जारी रहेगा उन्होंने कहा मैं आपके टीवी के माध्यम से बताना चाहता हूं कि यही हमारे मुख्यमंतरी जो बरतमान में है इस तत्कालिन सांसत थे जिसे हमारा 2016 में आंदोलन चला हमारा जिला प्रतनिदी मंडल उनसे इच्छ सुत्री मांगों के बावत जब मांग पत्र दिया इन्होंने 20 मिनट हमारे जिला कायर काड़ी से बारता किया और बारता में इन्होंने कहा कि आप कि जितनी मांगे हैं जायज मांगे हैं और इस जायज मांग हो गया मैं यह आपके टीवी के माध्यम से पूछना चाहता हूं माने मुख्रमति जो इटिस्टी का बाइस कार क्या था इसको लिए करके पुछासा में कि किसी जाओ काल कराई आज मेरे धरने पर उनका नेतरित करता जो प्रदेश नेतरित करता आये थे प्रदेश अध्यच गंगे सुकला जी उन्होंने खुडे मन से हमारा समर्थन करते हुए उन्होंने यह वाइस कार कर दिया कि मैं लेकपाल का कार नहीं करूंगा प्रदेश निर्देश तब तक मेरा धर्ना प्रदशन चला है अभी कोई डेट निश्चित नहीं है जगदीश प्रशाज जिला मंत्री उत्तरप्रदेश लेकपासंग गोरबबूर